आज हमने एकदम आसान तरीके से सबजियों से भरपूर एकदम टेस्टी और मसालेदार सबजियों की तेहरी बनाई है इसे पुलाव भी कहते हैं यह बहुत ही टेस्टी बनता है तो चले रेसिपी की सुरुआत करते हैं और बनाते हैं सबजियों की तेहरी कुकर में 2-3 टेबल स्पून तेल डालेंगे, 1 टेबल स्पून देशी गी डालेंगे, तेल और गी गरम हो रहा है तभी हम इसमें खड़ा मसाला डालेंगे, 1 तेज पत्ता, 3 लॉंग, 3 इलाइची और 1 टुकड़ा दालची दिका लिया है, इलाइची को हमें उपर से खोल के लेना है, आधि टीजपून राइ, आधि टीजपून जीरा, प्याइक को क्रेकल होने देँगे, राइक क्रेकल हो गई है, दो छोटी साइज का प्याज का स्लाइस करके लिए है, प्याज को थोड़े देर के लिए बून लेते हैं, प्याज को हमने दीवी आज पे 1-2 साइट स Galing, रेसे के चार।, और जच पानी सुख गया है। आजी टेबल स्पून लसन सुख की पेस्ट। एक्टी स्पून हरी मिरची की पेस्ट। आजी टेबल स्पून अद्रक की पेस्ट। अद्रक लसन को लायए ह़ी सौत है. देड कप मिक्स वेजिटेबल लिया है इसमें मैंने एक छोटी साइज का गाजर एक मीडियम साइज का बेंगन इसे चौप किया है चार से पांच गोबी के फूले एक छोटी साइज का आलू 10 से 12 ग्रीन बीन्स सबको मैंने मीडियम चौप करके लिया है यह अंदर डाल देंगे एक छोटाए कप मटर चला लेंगे सबजी को आदा कप तीनो कलर की सिम्ला विर्च ली है यह औप्सनल है अगर आपको नहीं डालना है तो आप सिर्फ हरी सिम्ला विर्च डाल सकते है इस पुलाव में हम बहुत सारी सबजीयों का इस्तमाल करेंगे तो यह बहुत ही हेल्दी बनेगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा एक मिडियम साइस का टमाटर चौप करके लिया है दीमी आज पे ही सबजीयों को बुनना है एक टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून धन्याजीरा पाउडर, आधी टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून साही बिर्यानी मसाला इसके बदले भी आप गरम मसाला डाल सकते हैं अगर नॉर्मल गरम मसाला डाल रहे हैं, तो एक टीस्पून गरम मसाला डालें दीमी आज पे दो मिनिट के लिए मसाला अच्छे से बून लेते हैं एक कप बास्मती चावल को दो से तीन बार पानी से धो लिया था और पानी डालके इसे 15 से 20 मिनिट तक इसे भीगो के रखा था और इसका पानी हमने निकाल दिया है, ये चावल अंदर डाल देंगे हलके हाथ से चलाएंगे, नेदर चावल का दाना जो है वो तूट जाएगा दीमी आज पे दो मिनिट चावल को भी भून लेते हैं दो मिनिट के लिए चावल को हमने भून लिया है एक कप हमने बास्मती चावल लिया था, तो दो कप हमने पानी गरम किया है गरम पानी इसके अंदर डालेंगे दो टीजपून नमक डालेंगे या नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं आधि टीजपून चीनी एक टीजपून लिम्बू का रस मिक्स कर लेंगे इस टाइम पे इसे टेस्ट करके देख लेना है अगर नमक कम है तो आप अपने हिसाब से ठोड़ा सा डाल सकते हैं कूकर का ढकन बंद करके मिडियूम फ्लेम पे एक सीटी तक कूक करेंगे मिडियूम फ्लेम पे एक सीटी हो गई है तो गैस ओफ कर देते हैं और कूकर को ठंडा होने देंगे फुकर ठंडा हो गया है, इसे खोल के देख लेते हैं सब्जियों की तेहरी पुलाव रेडी है, बहुत ही अच्छी खुस्बू आ रही है एक चमच उपर घीर डालेंगे, आप भी इस तरह से जरूर बनाना बहुत ही टेस्टी बनता है अब ठंडी के मोसम में सब्जिया भी बहुत सारी मिलती है, हलके हाथ से इसे चलाएंगे दो से तीन टेबल स्पून उपर हमने हरा दनिया डाल दिया है सब्जियों की तेहरी पुलाव रेडी है, यह बहुत ही टेस्टी बना है आप इसे एक बार जरूर ट्राइ करें रेसिपी आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, सेर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट बॉक्स में लिखे मुझे जरूर बताए कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी तो मिलते हैं अगले और एक नए वीडियो के साथ में